हेलो एवरीवन, तो आज की इस वीडियो में हम लोग पार्ट थ्री करने वाले हैं जो कि हमारा एक्सरसाइज सिक्स simplification का सॉल्यूशन है। चलिए क्वेश्चन नंबर एट से सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं और आपने पिछले वीडियो को नहीं देखा है तो आप वो वीडियो जाके देख लेना, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो मैंने आपको क्या बताया था, जब भी इस टाइप के क्वेश्चन मिले तो आपको बोर्ड मास के रूल के हिसाब से करना है। तो सबसे पहले बी आता है, मीन्स बी से क्या होता है, ब्रैकेट। तो हमें क्या करना है, इसमें ब्रैकेट को सबसे पहले सॉल्व करना है। तो यहाँ पे ब्रैकेट ये वाला है, सबसे पहले हम इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो इन दोनों को सॉल्व करने के लिए क्या करना पड़ेगा, हमको एलसीएम निकालना पड़ेगा थ्री और नाइन का। तो थ्री और नाइन का एलसीएम निकाल लें, थ्री नाइन का एलसीएम अगर हम निकालते हैं, ठीक है, तो एलसीएम हमारा नाइन आ गया। तो इन दोनों का एलसीएम हम निकाल लिए नाइन, थ्री थ्री या नाइन होता है, तो इसलिए टू इंटू थ्री हो जाएगा, प्लस नाइन वन या नाइन, तो फोर इंटू वन हो गया। अब हम क्या है, ऑफ है तो आपको लिख देते हैं थ्री बाय फाइव। अगर आपको जो भी फ्रैक्शनल टर्म लिखेंगे उसको आपको, ठीक है, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में सॉल्व कर लेना है। जैसे थ्री वन या थ्री, थ्री टू, इसको मल्टीप्लाई करके ऊपर वाले प्लस करते थे, तो यहाँ पे आ जाएगा five by three into four one जा four plus five by four minus one by three, ठीक है। अब हमारा नेक्स्ट स्टेप होगा कि इस टर्म को क्या करना है, मल्टीप्लाई कर लेते हैं, three into two six plus four ten by nine आ जाएगा, है ना। तो यहाँ से टेन बाय नाइन आ गया हमारा। अब हमें क्या सॉल्व करना है, सेकेंड स्टेप होगा हमारा ऑफ वाले को सॉल्व करते हैं। तो ऑफ वाले को सॉल्व कर लेते हैं, ये वाला है, तो यहाँ ऑफ के जगह क्या होता है, मल्टीप्लाई होता है, मल्टीप्लाई कर लिए three by five divided by five by three into five by four minus one by three. अब हमको क्या करना है, इस वाले को सॉल्व करना है, क्योंकि ये जो था क्या था, ऑफ वाला था ना, तो यहाँ पे थ्री थ्री जा नाइन आ जाएगा और फाइव टू जा टेन, कैंसिल आउट कर सकते हैं हम। तो हमारा यहाँ कितना बचा है, टू बाय थ्री, तो इसको करने पे टू बाय थ्री आया, divided by five by three into five by four minus one by three कर लेंगे। तो हमारा इसका सॉल्यूशन क्या आएगा, देखिए अब हमको इसमें क्या करना है, सबसे पहले डिवीज़न करेंगे ना बोर्ड मास के अनुसार, तो डिवीज़न कर लेते हैं। तो इस टर्म को अगर हम चाहें तो डिवीज़न को टू बाई थ्री डिवीज़न के जगह अगर मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये वाला रेसिप्रोकल हो जाता है ना, उल्टा, तो इसको हम थ्री बाय फाइव लिख देंगे, ठीक है, into five by four minus one by three. अब यहाँ पर देखिए दो दो मल्टीप्लिकेशन आ गया, तो हमने तो अभी इसको सॉल्व नहीं किया डिवाइड वाले को, यही वाला टर्म तो चल रहा है, बस इसको हमने रेसिप्रोकल किया है। तो इसलिए हमको क्या करना है, इस वाले टर्म को मल्टीप्लाई कर लेना है। तो थ्री टू जा सिक्स तो यहाँ पे आ जाएगा सिक्स बाय फिफ्टीन। ठीक है, तो हम इसको थ्री से डिवाइड कर सकते हैं ना, थ्री टू जा सिक्स, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, टू बाय फाइव आ जाएगा, into five by four minus one by three. तो यहाँ से हमारा देखिए अब क्या है, मल्टीप्लाई का साइन आ गया ना, टू बाय फाइव को मल्टीप्लाई करना है फाइव बाय फोर से, तो यहाँ से हम फाइव टू जा टेन लिख देंगे और फाइव फोर जा ट्वेंटी आ गया। अगर हम चाहें तो इसको वन बाय टू भी लिख सकते हैं। ठीक है, तो इसको वन बाय टू लिख देते हैं। इतना समझ में आया। अब हमारा नेक्स्ट स्टेप होगा कि हमें वन बाय टू और वन बाय थ्री का एलसीएम निकाल, थ्री का नीचे वाले टर्म का एलसीएम निकालना है, तो थ्री इंटू टू सिक्स आ गया, तो हमारा टू थ्री जा सिक्स हो गया, तो वन इंटू थ्री कर देंगे ना, तो वन इंटू थ्री थ्री हो जाएगा, माइनस थ्री टू जा सिक्स, वन इंटू टू टू हो जाएगा, और थ्री में टू माइनस करेंगे तो वन बाय सिक्स हो जाएगा। तो हमारा आंसर कितना आ गया एट नंबर का, वन बाय सिक्स। तो ये जो है हमारा आंसर है। तो इसी टाइप से आपको क्वेश्चन को एकदम सिस्टमेटिक ढंग से रूल के हिसाब से बनाते जाना, आपका आंसर आ जाएगा। अब चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन करते हैं। अब क्वेश्चन नंबर नाइन बनाते हैं। तो आप देख सकते हैं कि ये सब जो है फ्रैक्शनल टर्म है, तो जो भी फ्रैक्शनल टर्म है आपको उसको चेंज कर देना है। ठीक है, तो इसको हम करेंगे इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में चेंज कर देंगे, तो सेवन थ्री या twenty one plus one, twenty two by three आ जाएगा यहाँ से, divided by two by three of five two जा ten plus one, eleven by five plus eight one जा eight plus three, eleven by eight divided by four two जा eight plus three, eleven by four minus two one जा टू प्लस वन, थ्री बाय टू। ठीक है, तो ये हमारा आ गया। अब हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, अब जो है हम बोर्ड मास के हिसाब से जाएंगे। जैसा कि हम जानते हैं हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या होता है, सबसे पहले ब्रैकेट होता है, तो इसमें हमको ब्रैकेट है नहीं, तो इसमें क्या दिख रहा है आपको, ऑफ दिख रहा है, ऑफ है कि नहीं यहाँ पे, तो हमको इस वाले टर्म को सॉल्व करना है सबसे पहले। तो क्या करेंगे, ट्वेंटी टू बाई थ्री लिखेंगे divided by two by three, और ऑफ के जगह क्या लिखना है आपको, मल्टीप्लाई लिखना है ना, यहाँ पे मल्टीप्लाई लिख देना है, eleven by five plus eleven by eight divided by eleven by four minus three by two. ठीक है, तो हमें इस वाले टर्म को सॉल्व करना है। तो आप देख सकते हैं इलेवन टू जा ट्वेंटी टू प्लस थ्री फाइव जा फिफ्टीन, इसको हम लिख सकते हैं। तो हम ये लिख देंगे twenty two by three divided by eleven two जा ट्वेंटी टू और फाइव थ्री जा फिफ्टीन, ट्वेंटी टू बाई फिफ्टीन आ गया, ठीक है, plus eleven by eight divided by eleven by four minus three by two. तो अब इसमें हमारा कौन सा होगा, तो हमने देखा बोर्ड मास में बी ब्रैकेट हो गया, ऑफ बी हो गया, डिवीज़न। तो अब हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, डिवीज़न वाला है, ठीक है। तो अब इसमें देखते हैं डिवीज़न कौन है, तो एक यहाँ पे है और एक यहाँ, इसमें दो दो टर्म वाला है। तो इसको जब इस टाइप के भी मिले तो आपको ज़्यादा टेंशन ले नहीं लेना है, आपको सिंपली उसी वे से बनाते जाना है जो रूल है आपको बताया गया है, ठीक है। तो हम क्या कर देंगे, इस टर्म को जो है ऐसे लिख देंगे ना ट्वेंटी टू बाई थ्री, और इस डिवाइड की जगह पर अगर हम मल्टीप्लाई लिख देते हैं तो इसको उल्टा लिख देंगे तो कोई क्वेश्चन पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि हम रेसिप्रोकल कर सकते हैं ना। तो ये आ जाएगा fifteen by twenty two plus फिर इस वाले टर्म को इलेवन बाई एट लिखेंगे और इधर यहाँ पे डिवाइड के जगह पे मल्टीप्लाई कर देंगे और फिर इलेवन बाई फोर को क्या लिखेंगे, फोर बाई इलेवन, ठीक है। और हमारा यहाँ आ जाएगा थ्री बाई टू। अब हमें क्या करना है कि इसको और इसको सॉल्व कर सकते हैं, तो चलिए सॉल्व करके देख लेते हैं क्या आता है। यहाँ से ट्वेंटी टू और ट्वेंटी टू कैंसिल आउट हो जाएगा और थ्री का टेबल में फाइव बार में फिफ्टीन आ जाता है। इस टर्म में इलेवन और इलेवन कैंसिल हो जाएगा और फोर टू जा एट आ जाता है। अब हमारा क्या क्या बचा, यहाँ पे बच जाएगा फाइव बाय वन प्लस यहाँ से बच जाएगा हमारा वन बाय टू और यहाँ से क्या बच जाएगा three by two, same term आ गया। अब हम क्या करें, तीनों का एलसीएम लेके बना सकते हैं ना, तो तीनों का हम एलसीएम ले लेते हैं। टू है, यहाँ से भी टू है, यहाँ वन है, तो एलसीएम आ गया टू, वन टू जा टू मीन्स फाइव टू जा टेन, प्लस यहाँ पर तो टू है, टू वन जा टू होता है इसलिए वन ही होगा यहाँ, और टू वन जा टू होता है इसलिए यहाँ पे थ्री ही होगा। तो हमारा टेन प्लस वन कितना हो जाएगा इलेवन, और इलेवन में थ्री माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा एट बाय टू, जो कि फोर के इक्वल हो जाएगा। तो इसका आंसर कितना आ जाएगा आपका फोर। तो ये क्वेश्चन नंबर एट भी हमारा सॉल्व हो गया। नंबर टेन, तो इस टर्म में आपको क्या दिख रहा है, जितना भी फ्रैक्शनल टर्म है उसको हम सबसे पहले चेंज कर लेते हैं। तो यहाँ से हमारा क्या आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा thirty five plus one thirty six by seven minus bracket दे देना है आपको, थ्री टेन जा thirty plus three thirty three by ten divided by five two जा कितना हो जाएगा ten plus four fourteen by five minus यहाँ से सेवन बाय टेन।
ठीक है। अब हमारा नेक्स्ट स्टेप होगा कि हमें सबसे पहले क्या होता है, सबसे पहले ब्रैकेट को सॉल्व करना होता है। तो ब्रैकेट तो यहाँ हमारा दो दो टाइप का दिया हुआ है, तो सबसे पहले इस ब्रैकेट को आपको सॉल्व करना है, ठीक है, जो कि यहाँ पे हमारा है। तो इस ब्रैकेट को सॉल्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे आ जाएगा हमारा thirty six by seven minus curly bracket दीजिए thirty three by ten divided by, इस ब्रैकेट के अंदर वाले को सॉल्व करना है। तो हमें क्या करना होगा, फाइव और टेन का एलसीएम निकालना होगा। तो फाइव और टेन का एलसीएम निकाल लेते हैं, हमारा टेन आ जाएगा। फाइव टू जा टेन मीन्स फोर्टीन टू जा ट्वेंटी एट माइनस टेन वन जा टेन तो सेवन, मतलब ट्वेंटी एट में हमें सेवन माइनस करना है। तो ट्वेंटी एट में सेवन माइनस करते हैं तो ट्वेंटी वन आता है। तो अब हम इस टर्म को कैसे लिख देंगे, thirty six by seven minus bracket दें thirty three by ten divided by twenty eight में सेवन माइनस करते हैं तो ट्वेंटी वन आ जाता है, ट्वेंटी वन बाई टेन। तो ये ब्रैकेट हमारा खत्म हो जाएगा और ये करली ब्रैकेट आपको दे देना है, ठीक है। अब हमारा है नेक्स्ट स्टेप, इस वाले टर्म को सॉल्व करना है क्योंकि ये ब्रैकेट आता है उस ब्रैकेट के बाद करली ब्रैकेट को। तो अब हम यहाँ लिखेंगे thirty six by seven minus bracket दे देना है। पहले हम डिवाइड में है ना, तो हमें डिवाइड को मल्टीप्लाई में कर लेना है, तब हम इसको आसानी से सॉल्व कर सकेंगे। तो ये आ जाएगा thirty three by ten multiply by, ये रेसिप्रोकल हो जाएगा तो टेन बाय ट्वेंटी वन, ठीक है। अब हम इस वाले टर्म में टेन और टेन को कैंसिल आउट कर सकते हैं और थ्री का टेबल में ये ट्वेंटी वन आ जाएगा, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन और इलेवन जा थर्टी थ्री। तो यहाँ से हमारा ये जो है सॉल्व हो चुका है। हम नेक्स्ट स्टेप लिख सकते हैं thirty six by seven minus eleven by seven. इन दोनों का हमें क्या करना है, सेवन ही है तो थर्टी सिक्स में हमें इलेवन को सब्ट्रैक्ट कर देना है। तो हमारा आंसर कितना आ जाएगा, सिक्स में वन तो फाइव, थ्री में वन तो टू, तो twenty two twenty five by seven है जो हमारा आंसर हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर टेन भी सॉल्व हो गया। अब करते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन पे हैं। इस टर्म में भी आपको फ्रैक्शनल टर्म ज़्यादा दिख रहे हैं तो इसको चेंज कर लेना है। नाइन फोर जा thirty six plus three thirty nine by four लिख देंगे इसको, डिवाइडेड बाय ब्रैकेट दे देना है आपको, सिक्स टू जा twelve plus one thirteen by six plus फिर से ब्रैकेट फोर थ्री जा twelve plus one thirteen by three minus फिर से ब्रैकेट टू वन जा two plus one three by two plus four one जा फोर सेवन बाय फोर ब्रैकेट दे देना है, ठीक है। इसमें हमारा सबसे जो सब ब्रैकेट जो ब्रैकेट को सॉल्व करना होगा तो सबसे छोटा ब्रैकेट कौन सा हमारा होता है, ये होता है। तो इस वाले ब्रैकेट के अंदर वाले को हमें सॉल्व करना है, तो चलिए सॉल्व कर लेते हैं। हमारा यहाँ से आ जाएगा thirty nine by four divided by Thirteen by six plus bracket thirteen by three minus bracket के अंदर वाला को फोर एल सी एम आ चुका है, तो यहाँ से हमारा टू टू जा फोर होता है तो थ्री टू जा सिक्स हो जाएगा, प्लस फोर वन जा फोर प्लस यहाँ से सेवन हो जाएगा। ठीक है, हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, थर्टी नाइन बाय फोर लिख देंगे, डिवाइड कर देंगे, ब्रैकेट प्लस ये ब्रैकेट दे देना है आपको थर्टीन बाय थ्री। तो इस टर्म में हमें इस वाले को ही सॉल्व कर रहे थे ना, तो इसको पहले सॉल्व कर लेते हैं। ऐड करने पे थर्टीन बाय फोर आ जाता है, तो माइनस थर्टीन बाय फोर, ठीक है, ब्रैकेट बंद करके आपको लिख देना है। अब इस वाले टर्म में आपको किसको सबसे पहले सॉल्व करना पड़ेगा, इस टर्म को हम सॉल्व करेंगे, इसके अंदर वाले जो भी है तो सॉल्व कर लेते हैं। Thirty nine by four divided by bracket देते जाना है, भूलना नहीं है देने, ठीक है। इस वाले टर्म को अब जब हम एलसीएम निकालेंगे तो दोनों के एलसीएम हमारा आ जाता है ट्वेल्व, थ्री फोर जा ट्वेल्व होता है, तो थर्टीन फोर जा कितना हो जाएगा, फिफ्टी टू हो जाएगा, माइनस फोर थ्री जा ट्वेल्व, तो यहाँ से थर्टी नाइन आ जाएगा। अब इसको सॉल्व कर लेंगे तो फिफ्टी टू में थर्टी नाइन माइनस कर लेंगे, thirty nine by four divided by bracket दे देना है थर्टीन बाय सिक्स प्लस, और इसके अंदर वाले को सॉल्व थर्टी नाइन माइनस करना है आपको थ्री और वन, तो यहाँ से हमारा आ जाएगा thirteen by twelve, sorry subtract करने पे। तो अब हम इस ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा thirty nine by four divided by, इन दोनों का एलसीएम निकालेंगे फिर से हम, सिक्स और ट्वेल्व का ट्वेल्व एलसीएम आएगा, सिक्स टू जा ट्वेल्व, थर्टीन टू जा ट्वेंटी सिक्स प्लस ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व, तो यहाँ थर्टीन हो जाएगा। और इस दोनों के हम सॉल्व कर लेंगे फिर से, तो हमारा आएगा thirty nine by four divided by three plus six nine हो गया, टू प्लस वन थ्री हो गया, थर्टी नाइन बाय ट्वेल्व। तो इस टर्म को हम ऐसे भी तो लिख सकते हैं ना, thirty nine by four multiply by, ये वाला रेसिप्रोकल हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा, तो ये ट्वेल्व बाय थर्टी नाइन हो जाएगा। तो thirty nine thirty nine cancel out हो गया, फोर थ्री जा ट्वेल्व हो जाएगा, तो हमारा आंसर कितना आ गया थ्री, जो कि हमारा आंसर था। तो इस टाइप से हमारा क्वेश्चन।